Hey everyone, welcome to my cooking lunch vlog. I hope all of you are doing well. तो आज मैं लौकी की बहुत ही अलग तरह की सब्ज़ी बना रही हूँ। बहुत ही इजी होगा बनाना, साथ ही मैं इसे कुकर में बनाऊँगी तो फटाफट से बन करके भी तैयार हो जाएगी। साथ ही जो इसका छिलका है ना, उसकी मैं चटनी बनाऊँगी, तो बहुत ही ज़्यादा अलग तरह की रेसिपी है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर आधा ही लौकी लिया है। अच्छे से लौकी को मैंने धो लिया था और इसके छिलके निकाल लिए हैं। तो छिलके की चटनी बाद में बनाएंगे, पहले सब्ज़ी की तैयारी करते हैं। तो छिलके को मैंने साइड में रख दिया है और लौकी को इस तरह से आप बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लें, बड़े-बड़े नहीं, जिस तरह से आलू वगैरह काटते हैं ना उसी तरह से जैसे काट लेंगे। बहुत मतलब अलग तरह की सब्ज़ी है, फटाफट से बन भी जाती है। तो इसे मैंने एक बाउल में डाल दिया। साथ ही डालेंगे इसमें हल्दी, थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च का पाउडर, ताकि जो लौकी से है ना थोड़ा सा पानी रिलीज़ हो जाए और इसमें मतलब ऊपर में मॉइस्चर आ जाए। अच्छे से इसे टॉस करके मिला दिया मैंने। इसे रखते हैं अभी साइड में। ग्रेवी के लिए मैं यहाँ पर प्याज काट रही हूँ। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। मैं आगे बताऊँगी कि आप इसके जगह पे क्या यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक पैन चढ़ाया है। पैन में मैंने बहुत थोड़ा सा तेल डाला है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बढ़िया। तो ये है लोबी, <laughs> लोबिया या घंगरा, हमारे तरफ से घंगरा बोलते हैं। तो इसमें मैंने यहाँ पर बढ़िया डाली है। ये मेरी मम्मी बना करके देती है। और आप कोई भी तरह की बढ़िया ले सकते हैं, जैसे कि मूंग या फिर उड़द या फिर जो भी मसाले वाली होती है। अगर आपके पास बढ़िया नहीं है तो सिर्फ लौकी से भी आप ये सब्ज़ी बना सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन इस तरह से लौकी और बड़ी वाली सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप नहीं है तो आप इसे स्किप कर दें और जैसे लौकी को बनाते हैं वैसे बना सकते हैं। यहाँ पर जैसे मैं लौकी को यहाँ बना रही हूँ। अब लौकी में मैंने डाला है दो चम्मच बेसन और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मतलब इसमें जो बेसन अच्छे से कोट हो जाएगा, क्योंकि हमने पहले हल्दी नमक डाला था, इससे काफ़ी सारा पानी रिलीज हुआ था। तो जैसे आप इसमें बेसन डालेंगे ना तो ये अच्छे से इसमें कोटिंग हो जाएगी। आपको लगे तो आप थोड़ा बहुत ज़्यादा भी बेसन डाल सकते हैं। जो बढ़िया थी वो अच्छे से सुनहरी हो गई है, तो इसे मैंने निकाल लिया है। वापस से मैंने पैन में थोड़ा सा तेल डाला है और ये जो लौकी थी ना कोट की हुई बेसन में, वो डाल देंगे। अब इसे मीडियम टू हाई फ्लेम करके आपको अच्छे से इसे भून लेना है। इसमें ना जो लौकी में जो बेसन की कोटिंग थी ना वो बहुत ही अच्छे से करारी हो जाएगी। अगर आपके पास बढ़िया नहीं हो तो कोई कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, आप सिर्फ लौकी से बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी ऐसे भी। लेकिन अगर आपके पास बढ़िया है, कोई भी बढ़िया, तो आप ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अब ग्रेवी बना लेते हैं। इसके लिए मैंने कुकर में तेल डाला है, जीरा, एक सूखी लाल मिर्च, तेज़पत्ता, थोड़ा सा हींग डाला है। अब जो इसमें प्याज काटा था ना बारीक वाली, वो इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो प्याज को पीस करके भी डाल सकते हैं।
और अगर आप यहाँ पर प्याज नहीं खाते हैं ना तो आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो लौकी है ना, उसमें अच्छा करारापन आ गया तो मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। साथ ही मैंने यहाँ पर ग्रेवी है ना, उसमें डाल दी है अदरक मिर्ची का पेस्ट। आप नहीं खाते हैं तो आप डायरेक्टली टमाटर डाल दें। फिर मैंने यहाँ मसाले डाले हैं, हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। ऐसे अच्छे से भूनेंगे मतलब लो फ्लेम पे मैंने बहुत ज़्यादा तेल नहीं डाला है। और इसमें मैंने टमाटर डाला है। अगर आप टमाटर स्किप करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर दो चम्मच दही फेंट करके डाल दें। अब जिसमें मतलब लौकी को कोट किया था ना, उसी बाउल में मैंने पानी डाल करके डाल दिया है। इसमें जब टमाटर वगैरह सारी चीज़ें अच्छे से भुन जाएगी उसके बाद। अगर आप सिर्फ लौकी बना रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पर बढ़िया डाल रही हूँ। बढ़िया पानी जो है ना एब्जॉर्ब करती है, इसलिए मैं यहाँ पर पानी थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। इसमें उबाल आ जाएगा तो सारी चीज़ें डाल देंगे और दो से तीन विसल तक लगा लेंगे। दो से तीन विसल में बहुत ही ज़्यादा अच्छे से बन जाती है। अब चटनी बनाते हैं लौकी के छिलके वाली, तो इसके लिए मैंने पैन में डाल दिया थोड़ा सा तेल, चना दाल और उड़द दाल डाला है और ये जो लौकी का छिलका था ना ये डाल देंगे। बहुत ही इजी वाली चटनी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, आप ट्राई कीजिएगा। साथ ही इसमें डाल देंगे सूखा नारियल या फ्रेश नारियल, जो भी हो आपके पास वो डाल देंगे, और नहीं है तो आप मूंगफली भी डाल सकते हैं थोड़ी सी रोस्ट की हुई। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर एक मिर्च डाली है, नमक और थोड़ा सा मैंने इमली डाला है खट्टा करने के लिए। एक दो मिनट तक के लिए इसे भून लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। और इसे थोड़ा सा ठंडा करके इसे ग्राइंड करेंगे। तो मैंने इसे मिक्सर के जार में डाल दिया, थोड़ा सा ठंडा कर लें। और आप मूंगफली डाल के बनाएंगे ना तो वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। थोड़ा सा मैंने इसमें पानी ऐड किया है। आपको जितना गाढ़ा पतला रखना उस तरह से आप इसमें पानी ऐड करें। देखिए यहाँ पर ये हल्की सी ग्रीन कलर की चटनी बनती है और बहुत ज़्यादा ही टेस्टी लगती है। आप लोग ट्राई कीजिएगा अगर आपने अभी तक इसे ट्राई नहीं किया तो। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इसमें तड़का लगा लेंगे। सिंपल वाला तड़का मैं यहाँ लगा रही हूँ। सरसों डाला है, एक सूखी लाल मिर्च और दो चार कड़ी के पत्ते और इसमें डाल देंगे। बहुत ही यम्मी सी और बहुत ही इजी वाली चटनी लगती है। आप इसे डोसे के साथ खा सकते हैं, इडली के साथ खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, या फिर ऐसे ही खा सकते हैं। ये जो सब्ज़ी है ये भी यहाँ पर हो गई है, बहुत ही ज़्यादा यम्मी वाली सब्ज़ी बनती है। और देखिए यहाँ पर जो बढ़िया है ना अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। लौकी भी यहाँ पर एकदम गल चुका है, मतलब खड़ा खड़ा है लेकिन अच्छे से पक गया है। लास्ट में इसमें बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल सकते हैं।
और मैं आज सब्ज़ी में नमक डालना ही भूल गई थी और मैंने लास्ट में डाला जब मुझे याद आया तो। अब मैं यहाँ पे बना रही हूँ सेट डोसा, या फिर आप इसे फ्लफ़ी डोसा भी बोल सकते हैं या फिर उत्तपम भी बोल सकते हैं। तो ये वही बैटर है जो मैंने अपनी इडली वाले वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर की थी। वैसे मैं बता दूँ इसमें तीन कप राइस और एक कप उड़द की दाल है, लेकिन अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो जाकर के ज़रूर से देखिएगा, क्योंकि बहुत सारे मैंने छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स बताए जिससे कि इडली बहुत ही स्पंजी बनेंगे, डोसे कुरकुरे बनेंगे, तो आप ज़रूर से देखिएगा। तो मैंने इसमें थोड़ा सा नमक और पानी डाला और इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लिया है। मैं यहाँ इसके ऊपर डाल रही हूँ हरे प्याज की पत्तियाँ, और ये मैंने अपने किचन गार्डन से ही तोड़ी है। तो आप चाहें तो इसमें डिल लीव्स डाल सकते हैं या फिर प्याज वगैरह भी डाल सकते हैं या फिर इसे प्लेन भी बना सकते हैं। बहुत बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम फ्लफ़ी बनते हैं। आप इसे बच्चों को भी दे सकते हैं, उन्हें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, एकदम सॉफ्ट होती है। और लंच बॉक्स में भी एकदम अच्छे से सॉफ्ट रहती है, ब्रेकफास्ट में भी आप इसे खा सकते हैं। आप इसका कलर टेक्सचर देखिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और बनाना उससे भी ज़्यादा सिंपल है, आप जनरली इसे <laughs> ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं। डोसों को रैप करने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ Oddy Uniwrap, क्योंकि इसमें कोई हार्मफुल केमिकल वगैरह नहीं है, तो आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं। आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। डोसे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, आप कैसे भी मोड़ लीजिए इन्हें। और ये है बड़ी और लौकी की सब्ज़ी, ये है लौकी के छिलके वाली चटनी जो कि सेट डोसे के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी। साथ ही मैंने यहाँ पर प्लेन राइस दिया है और मैं नारियल के लड्डू दिए थे जो मैंने अभी कुछ दिन पहले आप लोगों के साथ शेयर किए थे, लेकिन आशीष बोले निकाल दो, मैंने खा लिया है तो मैंने निकाल दिया। कैसी लगी आपको मेरी वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा और मेरे मोटिवेशन के लिए इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। कहाँ से देख रहे हैं ये भी मुझे बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।